तो हलो नमस्ते अस्तार कुंस अस्ते काल केम छो नना बिग बॉस अभी नहीं शुरू हो रहा है टीवी वाला बिग बॉस ये जिन्देगी का बिग बॉस शुरू हो गया है सब घर में बैठे हैं लेकिन कुछ लोग हैं जो के उलंगन कर रहे हैं अब हाली में मैं हाँ पर आया दो दिन की चुट्टी के लिए और चुट्टी हो गई मेरी नहीं हम सब की ये करोना कोविड नाइंटीन ने सब की चुट्टी कर दी पहले ऐसा रगा कि फ्लू है खतम हो जाएगा घर चले जाएंगे फिर ये लॉकडाउन हुआ जब ये लॉकडाउन हुआ तो मामला बड़ा गंबीर बड़ा सीरिस हो गया है क्योंकि यहां पर पुरा खांदान है पुरा परिवार है हमारी अम्मी है हमारी दो बहने हैं उनके बच्चे हैं और कुछ काम रिलेटिड लोग आये थे जो के अब जाके इस करोना वायरिस कोविड नाइंटीन के अंदर दोस्त बन गए तो यहां पर हमने एक रूल बनाया कि यहां पर जो है वो यहीं पर रहेगा और बाहर का कोई नहीं आएगा और अंदर से कोई बाहर नहीं जाएगा तो लेकिन राशन के लिए जाना पड़ता है अब हमने कुछ वेजटिबल्स के लिए हमारे बहुती अजीज करीवी दोस्त को पास में पांचे किलोमेडर बहुत अच्छा काम कर रहें अब पास तो था उनके पास गाड़ी का तो वो गए उनको पुलीस ने रोका तो इन्होंने क्या कि पुलीस पुलीस्वाले से बात करते हैं उन्हेने अपना मास निकाल लिया तो पुलीस ओना का वंसे क्लिए मास पेंडो तो उनको सम्झ में आ गया कि encouragingकर प्राइबम कौने की यह और ने किया की 이야기 इस बिमारी में रिजल्ट positive होना बहुत दुक्र दायक बात है और स्पेशली उस बिमारी का जिसका कोई लाज नहीं है लेकिन किसी पॉजिटिव पेशिंट के दिमाग में एक नेगेटिव थाउट आ जाना एक उसका सियम खो देना, होब खो देना वो उससे बुरी बात है और जो पॉजिटिव टेस्टिव पेशिंट है, उसका दुख ना समझना वो एंटी हुमिन, एंटी इंसानियत है जो पॉजिटिव टेस्टिव पेशिंट है, उसके बात ये समझ में आ जाती है कि हमने एतियात नहीं रखा, गल्दी हमसे हो गई और जो नेगिटिव है और एतियात नहीं रख रहे हैं, वो जल्द पॉजिटिव हो जाएंगे ये गैरंटी है और फिर अपने पूरे खांदान को ये बिमारी दे देंगे खांदान से महले को, महले से शहर को, शहर से पुरे हंदुस्तान को क्या कहा है गवर्मेंट ने, के बाहर मत जाओ, सोशिल कैदेरिंज ना करो ये ही कहा है न, दोस्त यारों से ना मिलो, आइसोलेशन में रहो, घर में रहो, परिवार के साथ रहो परिवार के साथ वग गुजारो, ये सब किस के लिए, उनके लिए, नहीं, हम सब के लिए नमास पढ़ना है घर पे पड़ो, बुझा पाट करनी घर पे करो, बच्पर में ये सीखा था कि भगवान हमारे अंदर है तो अगर भगवान के घर जाना, अल्ला के घर जाना है, परिवार के साथ जाना है तो निकलो भाग, मरना तो एक दिन सब को है, लेगिन क्या कोई मरना चाहता है यह यहां पर आके यह बात चेंज कैसे हुई इंडिया के आवाम को, इंडिया के आबादी को कम करना चाते हो starting with your own family तुम्हारे बच्चे, तुम्हारे माता-पिता, तुम्हारे बुजर्ग जिन्होंने तुम्हें पाल पोस्के बड़ा किया है उनके साथ चुरुआत करोगे अब आब बताओ, पुलीस का साथ देना, गवर्मेंट का साथ देना, डॉक्टर्स का साथ देना, जो लोग बैंकों में काम करते हैं, उनका साथ देना या नहीं अब वो लोग इस बात का जवाब दो जो के गवर्मेंट की बात नहीं सुन रहे कि वो सही है गलत है करेक्ट है रॉंग है नेगिटिव सोच रहे हैं या पॉजिटिव सोच रहे हैं अगर आपके आक्शन सही होते तो यह लोग डाउन अभी तक के खतम हो गया होता और करोना वायरिस भी अगर आप ऐसे बाहर नहीं निकलते हैं ग्रूप्स में दोस्तियारों के साथ तो पुलीस वाले आपके पुठों पर डंडा नहीं मारती है आपको क्या लग रहा है इसमें के पुलीस वालों को मजा रहा है किसने रोका आपको राशन लेने में जाओ ना किसने रोका है खाने पीने का सावा लेने जाओ घर तुरंत आजाओ पास में जाओ किसने रोका है मास पहनो, कलवस पहनो अकेले जाओ गवर्मिन्ट ने ये वादा किया है कि राशन पानी सब को मिलेगा आपको क्या लगता है कि पुलीस वाले डॉक्टर्स नर्सिस जो बैंक में काम कर रहे हैं उनको करोना वाइरस नहीं होगा, उनके परिवार को नहीं होगा लेकिन उनको देखो, फिर भी वो 18-18 गंटे काम कर रहे हैं किसके लिए काम कर रहे हैं? आपके लिए काम कर रहे हैं और वो भी आपको रोखने के लिए नहीं, करोना वाइरस को फैलने से रोखने के लिए कर रहे हैं क्योंकि ये बिमारी उंच नीच जातपात, अमीर गरीब, छोटा बड़ा, कम उमर, हम उमर, बड़ी उमर, कुछ नहीं देखती, आप ये पुलीस वालों की ड्यूटी है, वो निभारें, और आपकी ड्यूटी सिर्फ इतनी है कि आप घर पे बैठें, और वो भी आप नहीं बारें, मैं कुछ ऐसे लोगों जानता हूं, जो घर के बार कभी नहीं निकलते थे, जब से ये बोला गया है कि घर से बार मत निकलो, उन्होंने निकलना शुरू करती है, कमाल है, अब जो डॉक्टर अपनी जान को खत्रे में डाल रहे हैं, पुलीस वाले अपनी जान को ख खाने पीने के लिए आप उनकी भी जान को खत्रे में डाल रहे हैं, ये कमाल है, डॉक्टर आपकी जान बचाने के लिए आए, नर्सिस आपकी जान बचाने के लिए आए, और आपने उन पे पत्तर बरसा दिया, जो करोना से डिटेक्ट हो रहा है, वाह, वो हॉस्पिटल स भाग रहा है भाग के जाओगे कहां किस और भाग रहे हो जिंदकी के और भाग रहे हैं मौत के और भाग रहे हो अगर ये डॉक्टर तुम्हारे लाज नहीं करते और पुली सडकों पे नहीं होती तो चंद लोगों की वज़े से जिनके दिमाट में ये चल रहा है कि हमें नह हिंदोस्तान के धेर सारे लोगों को लेकर चल बसेंगे देखो मैं उनकी बात समझता हूँ जिनके पास कुछ खाने को नहीं है बच्चों को खिलाने को नहीं है अब उन्हें मैं सलाम करता हूँ क्योंकि वो भी जानते हैं कि परिवार गुजर जाने से बैतर है कि ये बिना खाए पिये ये वक्त गुजर जाए बहुत अच्छा काम हो रहा है और ऐसा लग रहा है कि वाकई में हिंदुस्तान एक दूसरे से दिल से जोड़ा है लेकिन चंद जोकरों की वज़े से ये बिमारी पहली जा रही है अगर आपके आक्शन ऐसे नहीं होते तो पुलीस के लिए आक्शन ऐसे नहीं होते अगर आपके आक्शन ऐसे नहीं होते तो हजारों पुलीस वालों को हजारों डॉक्टर्स को नर्सिस को और आवाम को करूना वायरस नहीं होता इतने लोगों काम तमाम नहीं होता और अभी तक हम सब वापिस से काम पे लग गए होते है चाइना से शुरू हुआ है चाइना में कब का खता हो गया लेकिन इन चंद लोगों की वज़े से पूरा हिंदुस्तान एक लंबे समय के लिए घर पे बैठेगा मान लिया है बड़े तकत वर हो आप बड़े भादुर हो आप कि इतने भादुर इतने तकत वर हो आप कि आप अपने परिवार वालों को कांदा दोगे उनकी अर्थी उठाओगे इतना जिगर है आप है क्यों आप यम्राज और मलेकुल मौत बनना चाहते हो और क्यों अपने परिवार के लोगों पे इननिल्ला है और राम नाम सकते हैं पढ़ना चाहते हो हर बात के दो पहलू होते हैं इसके भी दो ही है एक पहलू यह है कि हम सब रहें दूसरा पहलू यह है कि कोई ना रहे है आप रिसाइड करो और सब शुक्रियादा करो पुलीस फोस का डॉक्टर्स का नर्सिस का जो बैंक में काम करते हैं उनका रिस्पेक्ट करो उनको जिनको हुआ है और एतियात रखो कि ये आगे न पहले और दुआ करो कि वो नौबत न आये जहाँ पर आपको समझाने के लिए मिलिटरी बुलाई जाए सद्धेवाद